क्या हुआ जब Bageshwar Dham Sarkar के महाराज धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री राम मंदिर के उद्घाटन में पहुंच गए? वहां जाकर कुछ ऐसा कारनामा हो गया जिसे सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। प्यारे दोस्तों, राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा होने में अब केवल कुछ ही दिन बचे हैं। जैसे जैसे समय नजदीक आते जा रहा है, वैसे वैसे सनातनियों का उत्साह और भी बढ़ता चला जा रहा है। और ऐसा हो भी क्यों ना, आखिर राम लल्ला जो आने वाले हैं। राम मंदिर के भव्य प्राण प्रतिष्ठा समारोह में देश और दुनिया की बड़ी बड़ी हस्तियां आ रही हैं। लेकिन क्या हुआ जब Ayodhya पहुंचे साक्षात हनुमान जी कहे जाने वाले Bageshwar Dham Sarkar के महाराज धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री। सभी अयोध्यावासी महाराज जी को देखकर ऐसे व्यवहार करने लगे जैसे मानो हनुमान जी साक्षात Ayodhya में आ गए हैं। दोस्तों, क्या आप जानते हैं बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर महाराज धीरेन्द्र शास्त्री सनातनीय धर्म को खूब बढ़ावा देते हैं। उन्होंने सनातन धर्म का प्रचार करने में कोई कमी नहीं छोड़ी है। 22 जनवरी 2024 को राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होनी है, लेकिन प्राण प्रतिष्ठा से पहले कुछ ऐसे चमत्कार होने लगे हैं जिसे देखकर वैज्ञानिक भी हैरान हैं। दोस्तों, हमारे देश में बाबा संत महाराज जैसे लोग बहुत सारे आए हैं। कोई अपने प्रवचन से लोगों को अपना भक्त बनाता है तो कुछ लोग नाच गाना करके लोगों को आकर्षित करते हैं और कुछ बाबा तो ऐसे हैं जो अपने भक्तों को तरह-तरह के पकवान खाने की सलाह देते हैं। खैर दोस्तों, इस तरह के ज्यादातर बाबा आज ये जेल की हवा खा रहे हैं, लेकिन दोस्तों ये जनाब ऐसे हैं जो छाती ठोककर सच्चे दिल से लोगों की सेवा करने में लगे हुए हैं। इनके दरबार में कोई भी जाता है, ये उनके मन की बात पहले ही जान लेते हैं। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर श्री बालाजी बागेश्वर महाराज की, जिनकी चर्चाएं केवल देश में ही नहीं बल्कि विदेशों तक फैली हुई है। भारत के अलावा भी बागेश्वर बाबा ने विदेशों में अपना दरबार सजाया है। बागेश्वर बाबा जो अपने कड़क अंदाज में बोलना शुरू करते हैं तो भक्त अपने आप ही आस्था में लीन हो जाते हैं, तो कुछ लोग रोना पीटना भी शुरू कर देते हैं। लेकिन ये सब चीजों के पीछे की असली सच्चाई क्या है और क्यों लोग बागेश्वर बाबा के साथ आते ही सब कुछ भूल जाते हैं, आइए बात करते हैं इस बारे में। सबसे पहले तो आपको बता दें, Bageshwar Dham Sarkar का असली नाम धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री है। इनका जन्म छतरपुर के छोटे गांव गढ़ा में हुआ था। इनका जन्म बहुत ही गरीब ब्राह्मण परिवार में हुआ था, लेकिन गरीबी की हालत में अपने बचपन गुजारने के बावजूद आज धीरेन्द्र कृष्ण स्वामी बड़े-बड़े अरबपतियों को भी अपने दरबार में झुकाने की शक्ति रखते हैं। कहा जाता है कि धीरेन्द्र कृष्ण स्वामी हनुमान जी के परम भक्त हैं और 12 साल की छोटी सी उम्र से ही इन्होंने बालाजी यानी हनुमान जी की सेवा शुरू कर दी थी। इनका पूरा ध्यान भगवान की सेवा में ही लगा रहता था और सालों तक इसी तरह तपस्या करने के बाद धीरेन्द्र कृष्ण स्वामी को कुछ ऐसी शक्तियां प्राप्त हुई जिनकी मदद से आज वह सामने मौजूद व्यक्ति के बिना बताए ही उनकी परेशानियां समझ जाते हैं और उसे पर्चे में लिख देते हैं। उनके द्वारा लिखा गया एक एक शब्द प्रतिशत शब्द होता है, जिसका सबसे बड़ा परिणाम यह है कि आज तक इन्हें कोई भी इन्हें झूठा साबित नहीं कर पाया। ऐसे में होता यह है कि जिस किसी भी शख्स की अर्जी को बालाजी सरकार स्वीकार कर लेते हैं, उस व्यक्ति को या फिर उसके परिवार के किसी भी व्यक्ति को लगातार दो दिन सपनों में बंदरों की नजर आते हैं और ये कोई मंगलिक बात नहीं है। दोस्तों, जितने भी लोगों को अर्जियां लगी है उन्होंने खुद इस बात को स्वीकार किया है। हालांकि फिर भी मीडिया वालों को कहाँ लोगों की बातों पर विश्वास होता है, वो तो सब अपने आंखों से ही देखना चाहते हैं। इसी चक्कर में कई सारे मीडिया हाउस बागेश्वर बाबा के भक्त बनकर भीड़ में इकट्ठा हो जाते हैं, ये देखने के लिए कि आगे के दरबार में होता क्या है। लेकिन जो मीडिया वाले दरबार में गए तो ये देखकर हक्के बक्के रह गए कि बागेश्वर बाबा ने उन्हें पहचान लिया था और उनकी पोल लोगों के सामने खोल दी। इस पूरे सर्वे को देखने के बाद मीडिया वाले भी बालाजी के सामने नतमस्तक हो गए। आजकल Bageshwar Dham Sarkar सुर्खियों में है राम मंदिर जाने की वजह से, क्योंकि मित्रों Ayodhya राम मंदिर का उद्घाटन 22 जनवरी 2024 को होने जा रहा है। इसी दिन मंदिर में भगवान की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी। भगवान Ayodhya में श्री राम जी का मंदिर पूरा बनकर तैयार हो चुका है। वही मंदिर में भगवान श्री राम के विराजमान होने का समय धीरे-धीरे आते जा रहा है और जैसे-जैसे वह तारीख नजदीक आती जा रही है, वैसे Ayodhya में चमत्कार के ऊपर चमत्कार देखे जा रहे हैं। हमने आपको अपनी पहली वीडियो में बताया था कि जटायु और जामवंत Ayodhya में पहुंच चुके हैं। जो भालुओं और गिद्ध कहीं हमें नजर नहीं आ रहे, वह Ayodhya में झुंड के झुंड पहुंच गए हैं। इन्हें देखकर बताया जा रहा है कि यह भी भगवान की प्रतिष्ठा में शामिल होंगे। चलिए इस बात को आगे बढ़ते हुए हम आपको एक और नई जानकारी देने जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि मंदिर के उद्घाटन में भारत के बड़े-बड़े कथावाचक आएंगे, जिसमें से सबसे पहले बात होती है धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री उप Bageshwar Dham Sarkar की। उसके बाद भारत के प्रसिद्ध कथावाचक जया किशोरी और जी अनिरुद्धाचार्य महाराज जी तथा सदगुरु महाराज भद्राचार्य जी और जाने माने देवकी नंदन ठाकुर जी जैसे कथावाचक आएंगे और ये सभी लोग यहाँ पर 22 जनवरी को भव्य वीर जागरण करेंगे। तो चलिए आपको यह बात तो पता चल ही गई। अब आपको आगे की जानकारी देते हैं। जिन गिद्ध और भालुओं को देखकर पूरी दुनिया सोच में पड़ चुकी है, वहीं पर बड़े बड़े साइंटिस्ट वैज्ञानिक हैरानी में पड़े हुए हैं। उन्होंने खोज पर सारी बात बता दी कि ये कोई साधारण गिद्ध भालू नहीं है, ये श्री राम भगवान की भक्ति के रूप में आए हुए हैं। रिच अर्थात भालू राजा के नाम तो आपने सुना ही होगा। जिस जगह पर रामायण का नाम आएगा उस जगह जामवंत का नाम जरूर आएगा। मितो सतयुग में ब्रह्मदेव के यशरों से पैदा हुए थे। उसे समय जामवंत ही बहुत बड़े शक्तिशाली थे। उन्होंने समय सात अवतारों की सेवा की थी और वह यह अवतार श्री विष्णु जी के हुए थे। जरा आप सोचिए कितने बड़े और कितने बुद्धिमान थे जामवंत। जिस समय भगवान श्री राम का जन्म हुआ था उसी समय जामवंत ने भगवान श्री राम की सेवा ज्यादा की थी। जामवंत भगवान श्री राम के साथ एक सच्चे भक्ति के रूप में जाने जाते हैं। जामवंत का उन मंत्रियों में सबसे पहले नाम था जो भगवान श्री राम को समय समय पर सलाह दिया करते थे। राम जी उनको ही अपना सबसे बड़ा मंत्री मानते थे। जामवंत हनुमान से भी सबसे बड़े शक्तिशाली पराक्रमी बलवान भी थे। जामवंत कोई साधारण भालू नहीं थे। जब श्री राम भगवान श्री अर्धमूर्त पर पहुँचे थे उसी समय भी जामवंत ने राम जी को सलाह दी थी। उन्होंने बताया था, हे प्रभु, अगर आप बाली के सामने गए तो आप हार जाओगे तो वो आपको पराजित कर देगा। बाली के शरीर के अंदर आधी शक्ति दूसरे व्यक्ति की मानी जाती है। इस समय बाली का वध करना संभव नहीं है। बाली के साथ वध वही व्यक्ति कर सकता है जो एक साथ इन सात वृक्षों को एक ही बार में दहा दे। जो वृक्ष थे ताड़ कर ये बात सुनकर भगवान श्री राम ने एक ही बार में इन सातों वृक्षों को काट दिया और इस समय बाली भगवान राम के हाथों वीर गति को प्राप्त हो गया। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कथावाचकों के अलावा राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा समारोह में बॉलीवुड की कौन सी बड़ी हस्तियां जा रहे हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते ही होंगे, राम मंदिर के बनने का इंतजार भारत के हर सनातनी ने किया है। अब जाके राम मंदिर बन पाया है और इस समारोह में जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होंगे। अभिनेता सनी देओल भी 22 जनवरी को होने वाले राम लल्ला के प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने वाले हैं। वो कहते हैं, मैं खुद को बहुत भाग्यशाली मानता हूं कि मुझे Ayodhya में प्रभु श्री राम का दर्शन करने का मौका मिल रहा है। मेरी प्रभु राम से यही प्रार्थना है कि प्रभु श्री राम मेरी आंखों को सारा देश ग्रहण करने की शक्ति दे।
इस पल का मैं वर्षों से इंतजार कर रहा था, बहुत खुश और बहुत भावुक हूँ। इसके अलावा अभिनेता अक्षय कुमार प्रभु श्री राम के मंदिर निर्माण को लेकर बहुत खुश हैं। प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में अक्षय कुमार भी पहुंच रहे हैं। जब मंदिर निर्माण का कार्य शुरू हुआ तब अक्षय कुमार ने मंदिर निर्माण कार्य में अपनी तरफ से योगदान दिया था और उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा था, मैंने शुरुआत कर दी है, उम्मीद है आप भी इनमें शामिल होंगे। अक्षय कुमार ने लोगों से अपनी क्षमता के अनुसार योगदान देने और ऐतिहासिक मंदिर निर्माण में हिस्सा लेने आग्रह किया था। साउथ सिनेमा के दिग्गज अभिनेता चिरंजीवी को भी प्रभु श्री राम के प्राण प्रतिष्ठा समारोह में आने के लिए निमंत्रण मिला है। चिरंजीवी के साथ बाल कलाकार के तौर पर अपनी करियर की शुरुआत करने वाले अभिनेता तेजा सज्जा की फिल्म हनुमान रिलीज हो चुकी है। इस फिल्म की प्रमोशन के दौरान अभिनेता चिरंजीवी ने खुलासा किया है कि Ayodhya में राम मंदिर के निर्माण के लिए प्रत्येक टिकट से पाँच रुपए दान किया जाएगा। अभिनेता अनुपम खेर भी श्री राम के प्राण प्रतिष्ठा में समारोह में पहुंच रहे हैं। वह कहते हैं, हिंदुओं ने कई वर्षों तक संवैधानिक रूप से लड़ाई लड़ी। ये केवल हिंदू धर्म के बारे में नहीं बल्कि अभिव्यक्ति के बारे में है। तमाम बाधाओं के बावजूद प्रभु श्री राम का मंदिर बना है। हम सभी भारतीय इस ऐतिहासिक दिन का इंतजार कर रहे थे। निर्माता निर्देशक बिहार के चोपड़ा के धारावाहिक महाभारत में भीम पितामह की भूमिका निभाने वाले अभिनेता मुकेश खन्ना भी Ayodhya प्रभु श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा समारोह में पहुंच रहे हैं। मुकेश खन्ना कहते हैं, Ayodhya में राम मंदिर का निर्माण पूरे देश के लिए गर्व की बात है। सरकार ने भव्य राम मंदिर का निर्माण कराकर एक देश को पहचान दिलाई है। इसकी भव्यता हम सभी को देखनी चाहिए। एक रिपोर्ट की माने तो इस लिस्ट में सुपरस्टार अमिताभ बच्चन का नाम शामिल है। माधुरी दीक्षित को भी राम मंदिर के उद्घाटन समारोह के लिए चुना गया है। दरअसल यहाँ हम एक tiger film star Ranveer Shorey के बारे में बात कर रहे हैं, जो इन दिनों श्री राम मंदिर उद्घाटन से पहले अपने बयानों को लेकर चर्चा में है, लेकिन अब उन्होंने आस्था का सम्मान करने वाली बात कही है। बता दें कि मंदिर की जमीन को लेकर बहस ऐतिहासिक राज राजनीतिक रही है और दशकों से चली आ रही है, लेकिन अब जाके राम मंदिर बन चुका है, जिससे हर भारतीय अब खुश हैं। इसी के साथ अब इस प्रोग्राम में Bageshwar Dham Sarkar के महाराज जी राम मंदिर में अपने वचनों से हर सनातनी का उत्साह बढ़ाएंगे। बाबा जी को खास और सबसे पहले निमंत्रण भेजा गया। प्यारे दोस्तों, राम मंदिर बनने की जरा सी भी खुशी है तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट में जय श्री राम लिखना ना भूलें। धन्यवाद।